सभी शिक्षक साथियों को नमस्कार। आप सभी का मेरे YouTube चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि आज 18 दस 2020 को निष्ठा प्रशिक्षण का मॉड्यूल नंबर दो का लिंक सभी टीचर्स को मिल गया है। आज की इस वीडियो में मैं आपको मॉड्यूल नंबर दो यूपी स्वस्थ विद्यालयी परिवेश निर्मित करने के लिए व्यक्तिगत सामाजिक योग्यता विकसित करना का भाग छः तथा भाग सात लेकर आया हूँ। भाग सात थोड़ा बड़ा है, इसमें कुछ प्रश्न भी पूछे गए हैं जिनके उत्तर भी मैंने इसमें बताए हैं। आप इस वीडियो को पूरा देखें और ध्यान से देखें। अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो आपको प्रशिक्षण करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, प्रशिक्षण आसानी से हो जाएगा। मित्रों, आपको एक सुझाव है, जब आप ये प्रशिक्षण करेंगे तो आप कोई भी हड़बड़ी न करें, कोई जल्दीबाजी न करें, प्रशिक्षण को बहुत ध्यान से करें। जो वीडियो बीच में आती हैं वो ध्यान से सुनें और देखें, क्योंकि जो बीच में वीडियो आती हैं और जो लेख आते हैं उन्हीं से रिलेटेड प्रश्न बाद में प्रश्नोत्तरी में पूछे जा सकते हैं। तो इसलिए आप धीरे धीरे करें, आराम से करें, कोई दिक्कत नहीं है, जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इकतीस दस तक ये प्रशिक्षण पूरे करने हैं। तीन प्रशिक्षण है। मॉड्यूल नंबर वन का लिंक सोलह तारीख को आ गया था, मॉड्यूल दो और मॉड्यूल नंबर तीन का लिंक आज आ गया है। अगर मॉड्यूल के लिंक मिल गए हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि बहुत जल्द जल्द करने हैं, आराम से कर सकते हैं आप। चलिए शुरू करते हैं भाग छः तथा भाग सात। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आपको इसी तरह की अन्य वीडियो मिलती रहें। चलिए शुरू करते हैं भाग छः। भाग छः है शिक्षार्थियों को समझना। जैसे ही आप इस पर टच कर देंगे तो इस तरह का आपके पास लिंक, ये इंटरफेस इस तरह का आ जाएगा। इसमें दो पार्ट है, प्राथमिक स्तर के शिक्षा विद्यार्थियों को समझना और उच्च प्राथमिक स्तर के विद्यार्थियों को समझना। तो आपको प्राथमिक स्तर के शिक्षार्थियों को समझना पर टैप कर देना है। तो एक वीडियो आएगी, इसको आपको प्ले कर देना है इस तरह से। जब ये वीडियो प्ले हो जाएगी तो ये एक लेख है इसके अंदर कि प्राथमिक स्तर के शिक्षार्थियों को समझना। प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों के प्रमुख सरोकार क्या हैं, क्या वे उन लोगों से अलग हैं जो उच्च प्राथमिक स्तर में हैं। विद्यार्थियों के संज्ञानात्मक और सामाजिक व्यक्तिगत विकास का अवलोकन करते हुए शिक्षक प्रारंभिक चरण के शिक्षार्थियों की विभिन्न शैक्षणिक, व्यक्तिगत और सामाजिक भावनात्मक जरूरतों से परिचित होते हैं ताकि वे इन आवश्यकताओं को पूरा करने में सहयोग कर सकें। ये आवश्यकताएं हैं। तो इसमें कुछ आवश्यकताएं दी हैं, ये आपको बहुत ध्यान से पढ़नी है।
क्योंकि बाद में प्रश्न पूछे जाते हैं वो इन्हीं से संबंधित होते हैं। ये आपको बहुत ध्यान से पढ़नी है। तो ये आपका भाग इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। फिर आप इसमें नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद उच्च प्राथमिक स्तर के शिक्षार्थियों को समझना, ये जब आप नेक्स्ट करेंगे तो ये आपके फ़ोन पर इस तरह की स्क्रीन हो जाएगी। ये वीडियो आपको प्ले कर देनी है। जब आप इसे प्ले कर देंगे तो इसमें एक लेख आएगा, इसमें है उच्च प्राथमिक स्तर के शिक्षार्थियों को समझना। तो ये सब आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है। इसमें कोई प्रश्न नहीं है यहाँ पर। अगले जो भाग 7 है उसमें कुछ प्रश्न है, उनके उत्तर मैं आपको बताऊंगा। इसके बाद आप इसका ये पूरा हो जाएगा, इसे आप नेक्स्ट कर देंगे तो अब आपका भाग 6 पूरा हो गया है और आप भाग 7 में अब प्रवेश करने जा रहे हैं। तो इस पर आप टिक कर देंगे स्वच्छ स्वस्थ विद्यालय कक्षा परिवेश प्रदान करने के लिए योग्यता और कौशल। साथियों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं बेसिक शिक्षा विभाग से संबंधित वीडियो बनाता हूँ, जिनको मैं यूट्यूब पर तो अपलोड करता ही हूँ, साथ ही मैं इनको अपने एक व्हाट्सएप ग्रुप पर भी शेयर करता हूँ। अगर आप इस व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहें तो आप मेरे WhatsApp number nine eight nine seven double six eight zero eight zero पर मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं आपको इस व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर लूँगा। साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मेरे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं भाग 7। भाग 7 पर आप जैसे ही टैप करेंगे तो ये इस तरह का इसका इंटरफेस निकल कर आएगा। स्वस्थ विद्यालय कक्षा परिवेश प्रदान करने के लिए योग्यता और कौशल सबसे पहला आ जाता है इसके अंदर व्यक्तिगत सामाजिक गुणवत्ता के रूप में संवेदनशीलता और देखभाल। जब आप इस पर टच कर देंगे तो ये आपके सामने इस तरह का वीडियो आएगा, ये आपको प्ले करना है। इसके 3 पार्ट हैं, व्यक्तिगत सामाजिक गुणवत्ता के रूप में संवेदनशीलता और देखभाल, किसी भी पारस्परिक संबंध के निर्माण, उसे बनाए रखने, <clears throat> उसमें सुधार के लिए संवेदनशील होना और एक दूसरे की देखभाल करने का गुण आवश्यक प्राथमिक गुणों में से एक है। शिक्षण अधिगम के वातावरण में ये गुण शिक्षक विद्यार्थी, विद्यार्थी विद्यार्थी, शिक्षक शिक्षक आदि के बीच के संबंध को विकसित करने और मजबूत करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कक्षा में जब शिक्षक द्वारा विद्यार्थियों के प्रति और विद्यार्थियों द्वारा शिक्षकों एवं परस्पर दूसरे विद्यार्थियों के प्रति मौखिक और गैर मौखिक व्यवहार के माध्यम से संवेदनशीलता और देखभाल जैसे भाव प्रदर्शित किए जाते हैं। तो इस तरह से ये लेख आपको पूरा पढ़ना है। जब आप इसे पूरा पढ़ देंगे तो आपकी स्क्रीन ऐसे आएगी, यू जस्ट कंप्लीटेड, आप नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट में इसका बी पार्ट आ जाएगा, विद्यार्थियों में संवेदनशीलता और देखभाल का पोषण करना। ये एक वीडियो है, ये वीडियो आपको पूरा देखना है। डॉक्टर मोनिका वर्मा जी की वीडियो है, इसे आपको बहुत ध्यान से सुनना है और पूरा देखना है, इसमें आपको स्किप नहीं करना है।
क्योंकि जो बाद में प्रश्न और उत्तर आपसे पूछे जाते हैं वो इन्हीं से संबंधित होते हैं। इसे आप पूरा कर देंगे तो नेक्स्ट पे आ जाएंगे। नेक्स्ट करते ही आपके सामने ये वीडियो आएगा, आपको ये प्ले कर देना है। इसमें एक लेख है, विद्यार्थियों में संवेदनशीलता और देखभाल का पोषण करना प्रतिलिपि। तो ये वीडियो आप, ये पूरा लेख पढ़ना है आपको ध्यान से। जब आप इसे पढ़ देंगे तो ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा, फिर आप इसे नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद आप गुण, इसका जो भाग सात है इसमें है गुणवत्ता टू विश्वसनीयता, आप इस पर टिक कर देंगे, इस पर आप टैप कर देंगे। जैसे आप इस पर टैप करेंगे तो इसके अंदर ये पांच, पांच हिस्से हैं, गुणवत्ता दो में पांच पार्ट हैं। भाग सात का जो गुणवत्ता दो है इसके पांच भाग हैं। आप पहले भाग पर टैप कर देंगे इसको, ये नंबर एक डाल दिया है मैंने इस पर, विश्वसनीयता को समझें और विद्यार्थियों में उसका पोषण करें। ये एक लेख है, ये आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है। विश्वसनीयता को समझें और विद्यार्थियों में उसका पोषण करें। शिक्षक विद्यार्थी संबंध यह सुनिश्चित करने के लिए महत्वपूर्ण है कि विद्यार्थियों को न केवल कक्षा और विद्यालय में बल्कि एक व्यक्ति के रूप में भी अच्छा महसूस हो। जब विद्यार्थी को पता चलता है कि उनके शिक्षक वास्तव में उनका सम्मान करते हैं और उन्हें पसंद करते हैं, ईमानदारी से उनकी भलाई के बारे में चिंतित होते हैं, न केवल विद्यार्थी के रूप में बल्कि उनके जीवन के अन्य सभी पहलुओं के बारे में भी उनके प्रदर्शन की परवाह करते हैं, तब वे कक्षा में ध्यान देने के लिए अति उत्साही और उत्कृष्ट प्रयास करते हैं। ऐसे में शिक्षक अपने विद्यार्थियों के प्रति विश्वसनीयता के गुण का प्रदर्शन करते हैं, तो विद्यार्थी आगे चलकर अपने रिश्तों और संबंधों में उसी तरह का प्रदर्शन करना सीखते हैं। ये लेख आपको पूरा पढ़ना है। पूरा पढ़ने के बाद आपकी स्क्रीन ऐसी आ जाएगी, यू जस्ट कंप्लीटेड, आप नेक्स्ट पर कर देंगे। नेक्स्ट में ये नंबर दो आ गया इसका, गतिविधि नंबर तीन, अपनी समझ की जांच करें। भरोसेमंद होना काफ़ी हद तक इस पर आधारित है। विद्यार्थियों को उनके निर्देशों के अनुसार बनाने की क्षमता है, नहीं, हाँ, इसमें से आपको एक पर टैप करना है, इसमें हम नहीं पर जाएंगे और इसको ये जो एरो बना हुआ है इस पर दबाकर अगले प्रश्न पर आ जाएंगे। स्वयं और दूसरों के विचारों और भावनाओं के प्रति सत्य और ईमानदार होने की क्षमता, इसमें हम नहीं पर जाएंगे, एरो पर कर देंगे क्लिक, इसमें हम हाँ पर जाएंगे। श्रम और दूसरों के विचारों और भावनाओं के प्रति सत्य और ईमानदार होने की क्षमता है, इसमें हाँ पर टिक करके हम आगे बढ़ जाएंगे। विद्यार्थियों के व्यवहार के बारे में मत और विचार, हाँ नहीं, इसमें हम नहीं पर जाएंगे और अगले प्रश्न पर पहुंच जाएंगे। एरो को करेंगे, नेक्स्ट कर देंगे और अगले प्रश्न पर पहुंच जाएंगे। विद्यार्थियों का विश्वास कितनी जल्दी जीत सकते हैं, हाँ नहीं, इसमें हम नहीं पर जाएंगे और नेक्स्ट कर देंगे। जैसे इसे नेक्स्ट करेंगे आप अपना स्कोर देख सकते हैं फोर बाई फोर।
तो हम इसको नेक्स्ट कर देंगे। ये हमारा पूरा हो गया है। अब हम इसके थर्ड पार्ट में आ गए हैं, अतिरिक्त संसाधन विश्वसनीयता के महत्व को समझना। ये एक वीडियो है, ये आपको पूरा देखना है, इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इसको स्किप न करें। ये मैंने इसके दिखाया आपको, अच्छी वीडियो है, इसको स्किप न करें क्योंकि जो आदमी प्रश्न उत्तर पूछे जाएंगे बाद में वो सब इन्हीं में से रिलेटेड होते हैं। इसके बाद ये पूरा हो जाएगा और इसको नेक्स्ट कर देंगे। अतिरिक्त संसाधन विश्वसनीयता के महत्व को समझना, प्रतिलिपि, या इसकी एक ये लेख है, नंबर चार आ गया इसी का। अब इसको हम पूरा पढ़ेंगे। पूरा पढ़ने से आपको पता चलेगा कि इस वीडियो में ये क्या कहना चाह रहे थे। इसको नेक्स्ट कर देंगे, ये कंप्लीट हो जाएगा आपका। फिर इसको नेक्स्ट करके आगे आ जाएंगे। ये इसका भाग पाँच, अतिरिक्त संसाधन विद्यार्थियों के बीच विश्वास बनाने की रणनीति है, जिसका पांचवा हिस्सा आ गया। जो गुणवत्ता वाला पार्ट था उसका पांचवा हिस्सा है ये। इसको पढ़ेंगे हम ध्यान से। ये एक लेख है, अतिरिक्त संसाधन विद्यार्थियों के बीच विश्वास बनाने की रणनीतियाँ। विद्यालय कक्षा में प्रवेश करते हैं विद्यार्थियों का मुस्कुराहट के साथ अभिवादन करना, उन्हें उनके नाम से बुलाना, कक्षा के साथ साथ विद्यालय में भी उनसे पूछना कि आज आप कैसा महसूस कर रहे हैं या दिन कैसा चल रहा है आदि, और ध्यान से सुनना कि वे क्या कह रही हैं। यह उन विद्यार्थियों के लिए विशेष रूप से उत्साहजनक हो सकता है जो शर्मीले होते हैं और स्वयं को व्यक्त नहीं कर पाते हैं। इसे आप पूरा पढ़ें, ये इंटरेस्टिंग है काफ़ी। फिर आप आगे बढ़ जाएंगे, नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करते ही आपके सामने जो गुणवत्ता थ्री है, सकारात्मक दृष्टिकोण, आप इस पर आ जाएंगे। इसमें आते ही इसमें तीन पार्ट हैं इसके। पहला है स्वयं और दूसरों के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण। इसको हम सुनेंगे ध्यान से, ये एक छोटा सा लेख है, इसको बहुत ध्यान से पढ़ना है। इसको पढ़ने के बाद ये नेक्स्ट कर देंगे, ये पूरा हो जाएगा। नेक्स्ट करते ही इसका दूसरा हिस्सा आ जाएगा, श्रम तथा दूसरों में अच्छाई देखना। ये एक छोटी सी वीडियो है, श्रम तथा दूसरों में अच्छाई देखना, तीन मिनट की वीडियो है। प्रोफेसर रतनमाला आर्य जी की वीडियो है। इसको आपको बहुत ध्यान से देखना है, ध्यान से सुनना है। इसके बाद ये पूरी हो जाएगी, इसको नेक्स्ट कर देंगे। फिर आ जाएगा इसका तीसरा हिस्सा, दूसरों में अच्छाई देखना और प्रतिलिपि। दूसरों में अच्छाई देखना, ये आपको पूरा पढ़ना है, एक छोटा सा लेख है। इसको पढ़ने के बाद आप इसको नेक्स्ट कर देंगे तो ये आपका पूरा हो जाएगा और नेक्स्ट करके आप अगले वाले पार्ट में पहुंच जाएंगे। संप्रेषण कौशल, ये काफ़ी बड़ा पार्ट है, इसको आपको ध्यान से देखना है। इसके अंदर शायद छः गतिविधि हैं, इसके छः पार्ट हैं। गुणवत्ता फोर संप्रेषण कौशल, इसके छः पार्ट हैं गुणवत्ता फोर के। तो हम धीरे धीरे बताता हूँ मैं, इसमें भी शायद क्वेश्चन क्वेश्चन एंड आंसर है। व्यक्तिगत सामाजिक कौशल के रूप में प्रभावी संप्रेषण, ये एक छोटा सा लेख है, इसको आपको ध्यान से पढ़ना है क्योंकि इसमें बाद में क्वेश्चन एंड आंसर आने वाले हैं, वो इन्हीं से रिलेटेड है। इसको पढ़कर आप पूरा करेंगे, यू जस्ट कंप्लीटेड, नेक्स्ट कर देंगे। फिर आपके सामने दो नंबर आ जाएगा, अतिरिक्त पढ़ना, सुनना और प्रतिक्रिया देना। इसको आप देखेंगे ध्यान से, पूरा पढ़ेंगे, पूरा पढ़कर आगे बढ़ जाएंगे। यू जस्ट कंप्लीटेड, नेक्स्ट कर देंगे। गैर मौखिक संप्रेषण के माध्यम से दूसरों और स्वयं की भावनाओं को समझना, ये इसका तीसरा हिस्सा है। ये एक छोटी सी वीडियो है, दो मिनट तिरपन सेकंड की, डॉक्टर मोनिका वर्मा जी की वीडियो है, ये भी आपको बहुत ध्यान से देखनी है। ये पूरी हो जाएगी तो नेक्स्ट कर देंगे। फिर आएगा गैर मौखिक संप्रेषण के माध्यम से दूसरों स्वयं की भावनाओं को समझना, प्रतिलिपि, ये आ जाएगा। इसको आप पूरा पढ़ेंगे ध्यान से। इसको पूरा पढ़ने के बाद आप नेक्स्ट कर देंगे, ये पूरा हो जाएगा तो आपके सामने आ गया जाएगा। गतिविधि नंबर चार, विचार करें। अपने किसी ऐसे मित्र के बारे में सोचें जिसने हाल ही में एक नकारात्मक या दर्दनाक जीवन की घटना का अनुभव किया हो, यानी किसी प्रियजन की मृत्यु या किसी महत्वपूर्ण मित्रता का टूटना। ये बारे में आप जानते हैं। उसके गैर मौखिक संप्रेषण से आपने उसकी भावनाओं और विचारों को कैसे समझा, उसकी सूची बनाओ। इसे पूरा पढ़ के हम आगे कर देंगे, नेक्स्ट कर देंगे। अब आएगा अतिरिक्त गतिविधि, अपनी समझ की जांच करें, नंबर छः, इसका लास्ट पार्ट है। ये इसमें लिखा है, बताएं कि निम्नलिखित कथन सही है या गलत। संप्रेषण मौखिक और गैर मौखिक हो सकता है। ये सवाल ध्यान से देखिए आप, इसका जवाब है सही या गलत। तो ये सही है, इसे हम सही पे करके आगे बढ़ जाएंगे। डगमगाती आवाज में कुछ कहना संप्रेषण है, ये गलत है। गलत पर डगमगाती आवाज में कुछ कहना संप्रेषण है, ये सही है, इसे हम सही पे करके आगे बढ़ जाएंगे। संप्रेषण केवल सुनने और उत्तर देने के बारे में है, यह गलत है। गलत पे टिक लगाएंगे और आगे बढ़ जाएंगे। तो इस तरह से ये चार क्वेश्चन थे, चार हमने कर दिए हैं। फोर बाई फोर स्कोर आ गया है, इसे नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट है इसके अंदर परानुभूति, परानुभूति को प्ले कर देंगे। फिर ये एक छोटा सा लेख है, इसको हम पूरा पढ़ेंगे। ध्यान से पढ़ने के बाद इसको हम पूरा ध्यान से पढ़ेंगे और फिर इसको हम आगे बढ़ जाएंगे। इस तरह से भाग सात कंप्लीट हो गया है। तो मित्रों, अब इस वीडियो में इतना ही। मैं आपके सामने बहुत जल्द इसके नेक्स्ट पार्ट लेकर आने वाला हूं। तब तक आप इससे भाग छः और सात को पूरा कीजिए। इससे पहली वीडियो में मैंने भाग एक, दो, तीन, चार, पाँच कराए थे, इसमें छः और सात करा दिए हैं। अगर आपने पहली वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।